नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत बीजेपी सांसद बृजभूषण से। जी हां, बीजेपी सांसद बृजभूषण पर लगातार एक के बाद एक आरोप अब और लगते चले जा रहे हैं। जी हां, अपने दर्शकों को बता दें कि महिला पहलवानों ने बीजेपी सांसद बृजभूषण पर जो आरोप लगाए थे, उसके बाद एक और बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। खबर यह है कि महिला पहलवानों के पास कुछ ऐसी तस्वीरें मौजूद हैं जिसको अगर वो उन्होंने मीडिया में दिखा दिया तो तहलका मच जाएगा, पूरी बीजेपी में हड़कंप मच जाएगा। जी हां, कौन सी वो तस्वीरें हैं और उन तस्वीरों का बृजभूषण से क्या कनेक्शन है, विस्तार से बता रहे हैं। दरअसल खबर इस तरह की सामने आई है कि महिला पहलवानों को आगे खेल आ, खेल में उतारने से पहले बृजभूषण जो है वो फिजिकली तौर से जिस तरीके से उनका टेस्ट लेते थे, फिजिकली तौर से उनके साथ जिस तरह से जुड़ते थे, और बाकायदा यूपी में एक बड़ा सा उन्होंने एक आ, अपना वो ऑफिस भी बना रखा है जिसमें वहां पर पहले महिला पहलवानों को बुलाया जाता था। तो ऐसे तमाम खुलासे अब लगातार होते चले जा रहे हैं। हालांकि बृजभूषण ने उन जो उन पर आरोप लगे उन तमाम आरोपों को सिरे से खारिज किया, उनके बेटे इन आरोपों को खारिज करते नजर आ रहे हैं। लेकिन महिला पहलवानों का यह कहना है कि बृजभूषण जो है पहले वो कई तरह के टेस्ट करते थे, उसके बाद वो महिला पहलवानों को आगे भेजते थे। जो तस्वीरों की बात हो रही है उन तस्वीरों में ये बात है कि बृजभूषण और महिला पहलवानों के बीच बहुत कुछ ऐसा है जो तस्वीरें साफ तौर पर बयां कर रही हैं। यही वजह है कि महिला पहलवानों ने कहा है कि वो नहीं चाहती कि किसी को बदनाम किया जाए, वो नहीं चाहती कि किसी को इस तरीके से सामने रखा जाए, लेकिन अगर मजबूर उन्हें किया जाता है और अगर बृजभूषण को लंबी सजा नहीं होती है या उन्हें जेल की सलाखों के पीछे नहीं भेजा जाता तो मजबूरन उन्हें कई तस्वीरों को दिखाना पड़ेगा। अभी हाल ही में हमने देखा दिल्ली के जंतर मंतर पर बहुत सारे ऐसे महिला पहलवान, आ, उनके साथ पुरुष पहलवान भी मौजूद थे जो धरने पर बैठे थे बृजभूषण के खिलाफ और लगातार वो बृजभूषण के इस्तीफे की बात कर रहे थे। लेकिन जिस तरीके से कहा जा रहा है कि उनको जो है जो कमेटी है उस कमेटी से जो है अध्यक्ष पद से उन्हें बाहर तो रखा गया लेकिन इस्तीफा अभी तक नहीं लिया गया। अच्छा, जेल की बात भी है, गिरफ्तारी की बात भी है, तो ये कहा जा रहा है कि गिरफ्तारी अभी नहीं होगी क्योंकि तमाम मामले जो हैं उस पर छानबीन हो रही है। हालांकि महिला पहलवानों ने कहा है कि अब वो इस पूरे मामले पर चुप नहीं रहेंगी, लेकिन खबर यह भी है कि कई महिला कोच ने भी बृजभूषण पर आरोप लगाया। अब देखना यह होगा कि क्या जो तस्वीरों की बात हो रही है वो तस्वीरें अगर मीडिया में जाहिर हो जाती हैं, अगर कैमरे के सामने वो तस्वीरें आ जाती हैं तो बृजभूषण का जो सारा जमा जमाया खेल है या जिस तरह से राजनीति में उन्होंने अपनी पहचान बनाई वो सब खत्म हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।